एवरीवन। तो आज फर्स्ट डे हमारा, हम लोकल सेल्फ गवर्नमेंट इस टॉपिक से स्टार्ट करेंगे। डेली मैं कोशिश जिस तरह करूँगा कि आपको तीन से चार स्लाइड हम लोग डेली समझते हुए चलेंगे, जिससे कि क्या होगा, वीडियो शॉर्ट तो बनेंगे ही, साथ ही में आपको रिवाइज़ करने के लिए भी इजी रहेगा और एक साथ ज़्यादा मटेरियल भी आपको वन टाइम में नहीं हैंडल करना पड़ेगा। सो फर्स्ट टॉपिक है लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का, जिसमें कि हम सबसे पहले Gram Panchayat के बारे में देखेंगे। ठीक है, अभी हम लोग महाराष्ट्र में रहते हैं। महाराष्ट्र में इसे Gram Panchayat कहते हैं, लेकिन बाकी राज्यों के लिए ऐसा नहीं है। हर राज्यों ने अपने अपने हिसाब से, अपने क्षेत्र के हिसाब से उसका नॉमेनक्लेचर किया हुआ है। जैसे कि आप देख सकते हो, आसाम में इसे गांव पंचायत कहते हैं, तमिलनाडु में इसे शहर पंचायत कहते हैं, उत्तर प्रदेश में इसे गांव सभा और ओडिशा में इसे पाली सभा कहते हैं। तो ये कुछ चीज़ों के बारे में हमें पता होना चाहिए कि Gram Panchayat के अलग-अलग नाम क्या होते हैं। कभी आपको एग्ज़ाम में सवाल आ जाए मैच the pair में कि आसाम में इन चारों में से कौन से लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के नाम है, तो आपको बोल देंगे कि आसाम में पाली सभा है, यूपी में शहर पंचायत है, तो उस टाइम पे आपको ये हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, आसाम गांव पंचायत, तमिलनाडु शहर पंचायत, यूपी गांव सभा एंड ओडिशा पाली सभा। ओके, अब नेक्स्ट चीज़ ये है, Gram Panchayat is said to be executive committee of Gram Sabha. ठीक है, Gram Panchayat को ग्राम सभा की एग्जीक्यूटिव कमेटी कहते हैं। एग्जीक्यूटिव कमेटी मतलब, एग्जीक्यूटिव का मतलब वो होता है जो काम करवा के लेता है। जैसे कि एक होता है लॉ बनाने वाले और एक होते उस लॉ को इम्प्लीमेंट करने वाले। तो Gram Panchayat लॉ को जनरली इम्प्लीमेंट करने का काम करती है, इसलिए उसको कहा गया है कि Gram Panchayat is executive committee of Gram Sabha. Next कहा गया है कि जो Gram Panchayat को महाराष्ट्र में एक एक्ट है जो इसका नाम है मुंबई Gram Panchayat एक्ट ऑफ 1958, उसके आर्टिकल 5 के मुताबिक महाराष्ट्र में Gram Panchayat को एस्टैब्लिश किया गया है। लेकिन 2012 में इस एक्ट का नाम मुंबई Gram Panchayat से बदल के महाराष्ट्र Gram Panchayat कर दिया।
एल एस जी मतलब लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, ये एक स्टेट लिस्ट है, ठीक है। तीन तरह की लिस्ट होती है, आप सबको बताऊंगा, यूनियन लिस्ट, स्टेट और कॉन्करेंट। तो local self government is a subject of state list. उसके बाद ये कुछ फैक्चुअल है कि फर्स्ट Gram Panchayat का जो इलेक्शन है वो according to the seventy third constitutional amendment act के ज़रिए हुआ था और पहला इलेक्शन हुआ था अप्रैल 1995 में, ठीक है। उसके बाद नीचे मैंने लिखा हुआ है कि procedure for forming Gram Panchayat, ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अगर किसी भी गांव में if you want to establish a Gram Panchayat, तो Gram Panchayat एस्टाब्लिश करने के लिए क्या प्रोसीजर रहती है। किसी ने अगर आपसे पूछ लिया, कल चल के आप कोई अधिकारी बनते हो, कोई ऑफिसर के लेवल पे जाते हो, या जनरल पर्सपेक्टिव में भी किसी ने आपको पूछा यार हमारे गांव में ना Gram Panchayat ही नहीं है, तो उसके लिए क्या करें, या कोई स्टूडेंट आपसे पूछता है या कोई भी जनरली पूछता है, तो आपको इन चार पांच पॉइंट्स के ज़रिए पता चल सकता है कि हाँ ये प्रोसीजर है जिससे हम लोग Gram Panchayat को एस्टाब्लिश करते हैं। पहला पैरामीटर होता है पॉपुलेशन, कि आपकी गांव की पॉपुलेशन, आबादी कितनी है। सेकंड है रेवेन्यू जनरेशन, कि आपके गांव को रेवेन्यू कितना आता है, कितना पैसा आता है। और तीसरा जोग्राफिकल डिमार्केशन, आपका क्षेत्र कितना बड़ा है, कितना छोटा एरिया है, उस हिसाब से Gram Panchayat को फॉर्म करते हैं। तो ये तीन चीज़ें याद रखना, पॉपुलेशन, रेवेन्यू और जोग्राफिकल डिमार्केशन, ठीक है। अब नेक्स्ट मैं बताया कि Gram Panchayat को अगर फॉर्म करना है और वो प्लेन इलाकों में आता है, मतलब मैदानी इलाकों में, तो वहाँ की जो आबादी है वो कम से कम 600 लोगों की होनी चाहिए। और अगर वही एरिया पहाड़ी इलाका है और वहाँ पे हमें Gram Panchayat एस्टाब्लिश करनी है तो वहाँ पे 300 लोगों की आबादी कम से कम तो होनी ही चाहिए, ठीक है। राज्य सरकारें सैंक्शंस देती है कि आप नया Gram Panchayat एस्टाब्लिश करो, ठीक है। हर विलेज में जिसकी आबादी 500 या 500 से अधिक हो वहाँ पे Gram Panchayat होना ही चाहिए। पहले हमने क्या कहा था कि प्लेन इलाका रहा तो मिनिमम पॉपुलेशन 600 और हिली में 300, लेकिन किसी विलेज में 500 या उससे अधिक आबादी है तो वहाँ पे Gram Panchayat कंपलसरी ही होना चाहिए, ठीक है। लेकिन हर गांव में तो 500 लोग नहीं रह सकते ना, किसी किसी गांव में बहुत कम आबादी होती है। तो अगर कोई स्मॉल विलेज है जिसकी आबादी 500 से कम है और वो आसपास छोटे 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 गांव रहते हैं। जैसे हम देखते हैं कि महाराष्ट्र में, विदर्भ में भी काफ़ी, जैसे चिमूर हो गया, बल्लारशाह हो गया, या कहीं मुंबई साइड देखते हैं या किसी भी तरफ देखते हैं हम लोग, तो हर तरफ हर ज़िले में छोटे छोटे गांव होते हैं। तो उन स्मॉलर विलेज का अगर हमने ग्रुप बना दिया तो उस ग्रुप वाले विलेज को हम लोग कहते हैं ग्रुप Gram Panchayat. बेसिकली एक फैक्ट याद रखना, किसी ने अगर आपको पूछा कि ग्रुप Gram Panchayat का आइडिया किसने रिकमेंड किया था, तो उनका नाम है वीजे नायक कमेटी। एक वीजे नायक कमेटी आई थी जिन्होंने रिकमेंड किया था कि ग्रुप Gram Panchayat जैसी भी कोई चीज़ होनी चाहिए। कुछ कमिटीज़ भी हैं जिसके बारे में हम लोग जैसे जैसे आगे लेक्चर्स आएंगे हम लोग डिटेल में जाएंगे। अभी तो मैं आपको एक बेसिक, एक लेमैन टर्म में समझा रहा हूँ कि Gram Panchayat होती क्या है और कैसे बनती है, ठीक है। उसके बाद आखिरी में लिखा हुआ है जो पॉपुलेशन जो कवर करता है हर एक पंचायत, वो वैरी करता है स्टेट टू स्टेट। मतलब महाराष्ट्र स्टेट में जैसे हमने कहा कि 500 से ऊपर अगर रहते हैं तो हमारे यहाँ कंपलसरी Gram Panchayat होनी चाहिए। तो हर राज्य में वो क्राइटेरिया नहीं होगा, वो राज्यों के ऊपर निर्भर करता है। इसीलिए तो हमने कहा ना कि local self government is a state subject. अगर ये यूनियन में होता तो ऑब्वियसली एक सबके लिए यूनिफॉर्मिटी होती थी कि हर एक राज्य में इतने पॉपुलेशन के ऊपर ही Gram Panchayat होना चाहिए। बट ये स्टेट सब्जेक्ट है, इसीलिए हर एक स्टेट के लिए अलग-अलग पॉपुलेशन की साइज़ कवर की गई है। नेक्स्ट बताया है कि जो number of members in Gram Panchayat depends on the size of population. जैसे कि आपने सुना होगा अभी Gram Panchayat तो हमने देख लिया कि गांव में उसके हिसाब से बनता है, लेकिन उस Gram Panchayat के मेंबर भी तो रहते हैं ना। जैसे हम लोग देखते हैं कि पंच का इलेक्शन, Gram Panchayat का इलेक्शन के लिए जो मेंबर्स खड़े होते हैं, तो मेंबर कितने होने चाहिए, तो वो भी डिपेंड करता है आपकी पॉपुलेशन कितनी है, और वो वैरी करता है। वो मिनिमम सात है, मैक्सिमम सत्रह, मतलब सात, कम से कम सात होने चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा सत्रह, इतने मेंबर्स होने चाहिए। अब ऑब्वियस सी बात है सात कहाँ पर होंगे, जिस Gram Panchayat की या जिस विलेज की पॉपुलेशन काफ़ी कम है या पाँच सौ है, हम लोग ऐसा कह सकते हैं। और सत्रह मतलब जिस Gram Panchayat या विलेज की पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा है। अभी जो पॉपुलेशन का जो क्राइटेरिया है ना, हम आने वाले लेक्चर्स में देखेंगे कि कितने पॉपुलेशन के लिए कितने मेंबर्स होने चाहिए।
उसके बाद जो मेंबर्स रहते हैं Gram Panchayat के, उनको कौन चुनता है? उनको गाँव वाले ही चुनते हैं, ठीक है। ऐसा तो नहीं है कि उनको नॉमिनेट किया जाता है, नहीं, वहाँ पे इलेक्शन प्रॉपरली होता है और वो इलेक्ट होके प्रॉपरली पाँच सालों के लिए चुने जाते हैं। जैसे हमारे एमपी एमएलए जो पाँच साल के लिए चुनकर आते हैं, उसी तरीके से Gram Panchayat के मेंबर्स को भी गाँव के लोग ही इलेक्ट करते हैं पाँच सालों के लिए। अब क्राइटेरिया क्या होगा? क्या आप और मैं Gram Panchayat के लिए चुनाव में खड़े हो सकते हैं? हाँ, लेकिन उसके लिए हमारी एज 21 इयर्स या उससे ऊपर चाहिए। अगर हमारी एज उतनी है तो हम एलिजिबल है इलेक्शन को कंटेस्ट करने के लिए भी और उस इलेक्शन में वोट करने के लिए भी। मतलब 21 साल तो मिनिमम रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, ठीक है। लोकसभा के लिए राज्य अपना लोकसभा और विधानसभा के लिए तो आपको पता है कि 25 इयर्स उम्र होनी चाहिए, तो यहाँ पे 21 साल के लिए, मतलब अगर मैं कहूँ कि आप कॉलेज पास आउट स्टूडेंट हो, आप 21 22 इयर्स में जब ग्रेजुएशन आपका, अगर आप इंजीनियरिंग से करते हो तो ये आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है। अगर आप किसी गाँव से बिलोंग करते हो तो आप इस चीज़ के लिए भी इलेक्शन लड़ सकते हो, ओके। अब ये तो हो गया पंचायत के लिए। अब उस पंचायत के इलेक्शन में एक मेंबर रहता है जिसको हम लोग कहते हैं सरपंच, और अनादर मेंबर रहता है जिसको हम लोग कहते हैं डेप्यूटी सरपंच। जो हमने कहा ना कि सात से सत्रह लोग रहते हैं, उस सात से सत्रह लोगों के बीच में एक सरपंच रहता है और दूसरा रहता है डेप्यूटी सरपंच, ठीक है। उसके बाद एक Gram Panchayat के पास एक पेड सेक्रेटरी रहता है जिसको कहते हैं ग्राम सेवक, ठीक है। ये बेसिकली अपॉइंटेड रहता है, इसको चुना नहीं जाता। जैसे कि Gram Panchayat के मेंबर्स को हम लोग इलेक्ट करते हैं, वैसे ही ग्राम सेवक को अपॉइंटमेंट के तौर पे लिया जाता है। इसके लिए एक एग्ज़ाम होती है और एग्ज़ाम के ज़रिए आप लोग Gram Panchayat के ग्राम सेवक भी बन सकते हैं। अगर आप में से किसी लोगों के पास अमेज़ॉन का सब्सक्रिप्शन हो तो उसमें एक सीरीज़ आई थी, I think panchayat करके सीरीज़ थी। उसमें बेसिकली ग्राम सेवक क्या होता है, उसका रोल क्या होता है, वो बराबर तरीके से बताया है, ठीक है। तो ग्राम सेवक को अपॉइंट कौन करता है? जिला परिषद का सीईओ, ठीक है। यहाँ पर मैंने सीईओ नहीं लिखा है, आगे उसके बारे में जब आएगा हम लोग प्रॉपर डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन जिला परिषद जो कि एक डिस्ट्रिक्ट में रहता है वो उनको अपॉइंट करते हैं गांव के लेवल पे, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट बोला है कि जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर जिसको सीईओ कहते हैं हम लोग, बेसिकली क्या करता है वो, अगर अभी ये सब हम लोग फॉर्मेशन ऑफ Gram Panchayat ही पढ़ रहे हैं कि कैसे बनता है। अभी तक तो हमने ऊपर का एक उनके क्राइटेरिया देखा, नीचे के बारे में और डिटेल में बताया है कि जो सीईओ रहता है ना, सबसे पहले क्या करता है, वो इंक्वायरी करता है और इंक्वायरी करके इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है एक प्रिस्क्राइब्ड, एक प्रॉपर स्टैंडर्ड फॉर्म में कि भाई इस गांव में Gram Panchayat होना है। तो उसके लिए जो ऊपर क्राइटेरिया बताए हैं ना कि हिली एरिया होगा तो 300 लोग, प्लेन एरिया होगा तो 600 लोग, रेवेन्यू, पॉपुलेशन, डिमार्केशन, ये सारी चीज़ों के बारे में सीईओ इंक्वायरी करके इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है और उस इंफॉर्मेशन को स्टैंडिंग कमेटी के सामने रखता है। अभी स्टैंडिंग कमेटी क्या होते हैं, हम लोग जो आगे पढ़ेंगे जिला परिषद, पंचायत समिति, तब वहाँ पे इसका जिक्र आएगा। तो अभी उतना डिटेल में मत जाइए, अभी बेसिक समझिए कि सीईओ इंक्वायरी इकट्ठा करता है, उसको एक प्रॉपर प्रिस्क्राइब फॉर्म में रखता है और उसको आगे मीटिंग में रखता है कि हाँ सर ये मीटिंग में इन्होंने ये ये चीज़ें बोली है और इस तरीके से ये Gram Panchayat बनाना चाहते हैं। फिर उस मीटिंग में डिस्कशन वगैरह होता है कि हाँ कि इस गांव को सच में ज़रूरत है, इस गांव के पास इतना रेवेन्यू आता है तो उसके डेवलपमेंट के लिए, उसके विकास के लिए, वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए, कई सारे चीज़ों के लिए यहाँ पे Gram Panchayat होना ज़रूरी है। तो जब ये सारी चीज़ें हो जाती हैं तो स्टैंडिंग कमेटी एक अप्रूवल देती है और फिर उस अप्रूवल वाले मीटिंग के उस प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म को आगे कमिश्नर के पास भेजा जाता है। ठीक है, फिर कमिश्नर उस चीज़ को अप्रूव करके वही ऑर्डर को डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास भेजते हैं और उस तरीके से Gram Panchayat का निर्माण होता है। फिर उसके बाद जब डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास वो सारा ऑर्डर घूम के जब पहुंचता है और जब वो डिक्लेयर करते हैं कि हाँ ये एक सेपरेट Gram Panchayat हो चुका है, घोषित हो चुका है, तो अब उस Gram Panchayat में तो चुनाव कराने पड़ेंगे। तो उस चुनाव कराने के लिए स्टेट इलेक्शन, यहाँ पे एलिवन मिस्टेकली आ गया है, स्टेट इलेक्शन कमिश्नर उस Gram Panchayat में इलेक्शन कराते हैं। अब उसका टाइमिंग होना चाहिए, तो वो टाइमिंग रहता है विद इन सिक्स मंथ। अब विद इन कौन सा, जब वो ऑर्डर कलेक्टर ने पास किया और घोषित किया कि हाँ अभी ये गांव में, विलेज में Gram Panchayat बन चुका है, तो ऑर्डर पास होने के छः महीने के अंदर अंदर स्टेट इलेक्शन कमीशन, अब यहाँ पे देखो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कह रहे हैं हम लोग, स्टेट इलेक्शन कमीशन कह रहे हैं, वो इस नए Gram Panchayat में चुनाव कराता है।
और जब वो चुनाव हो जाते हैं, बाकी की प्रोसीजर आप जैसे टीवी पर देखते हो कि आज ये ज़िले में इलेक्शन के चुनाव हुए, रिज़ल्ट आया, तो उसके बाद फिर जैसा इलेक्शन का रिज़ल्ट आ जाता है, Gram Panchayat काम करना शुरू करती है। तो यहाँ तक कि आपको समझ में आ गया बेसिकली कि मेंबर्स कितने होने चाहिए, उनके, उनको चुनता कौन है, उनकी उम्र कितनी होनी चाहिए, एक सरपंच, दूसरा डेप्यूटी सरपंच, फिर एक ग्राम सेवक, फिर सीओ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है, प्रिस्क्राइब फॉर्म में रखता है, उसको स्टैंडिंग कमेटी के पास भेजता है, स्टैंडिंग कमेटी स्क्रूटिनी करती है, स्क्रूटिनी मतलब इंक्वायरी करती है, जांच पड़ताल पूरा सब पता करती है कि क्या फ़ायदे हैं क्या नुकसान है। वो सब चीज़ें होने के बाद फिर वो ऑर्डर कमिश्नर के पास जाता है, फिर कमिश्नर से डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास आता है, फिर वो अप्रूवल देता है, फिर उसके बाद स्टेट इलेक्शन कमिश्नर जाके फिर नया इलेक्शन कंडक्ट करवाता है और उस तरीके से Gram Panchayat में काम शुरू होता है। अब ये हो गया काम इलेक्शन मतलब Gram Panchayat कैसे बनी। अब काम कैसे करती है Gram Panchayat वो हम लोग देखेंगे। अब फंक्शंस ऑफ Gram Panchayat, अब उसमें बेसिकली तो मोटे तौर पे दो फंक्शंस होते हैं। एक होता है एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन यानी प्रशासकीय काम। एका जिल्ह्यामध्ये जे प्रशासकीय कामं चालतात कि वो चलो ठीक है आगे देखेंगे एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस। और दूसरा है पब्लिक वेलफेयर, जनता की भलाई के लिए काम। तो ये दो कैटेगरी में हम लोग मोटे तौर पे फंक्शंस ऑफ Gram Panchayat को डिवाइड करते हैं। तो पहला है एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन में कि गांव में शांति और ऑर्डर मेंटेन रहे। Gram Panchayat का काम रहता है कि भैया गांव में झगड़ा ना हो, शांति रहे, सब चीज़ें प्रॉपरली मैनेज हो। अगर सपोज ये मैनेज नहीं हो रही है, झगड़ा हो रहा है, तो पुलिस की हेल्प करे, जो भी क्राइम, जो भी गुने हो रहे उस क्राइम से बचने के लिए, और जो जिसने वो क्राइम किया है जिसके कारण गांव का पीस ऑर्डर मेंटेन नहीं हो पाया, उस क्रिमिनल को अरेस्ट करवाने के लिए पुलिस की मदद करें। तीसरा है कि गांव में शराब की बिक्री अगर Gram Panchayat चाहती है कि नहीं होनी चाहिए तो वो उसको अपोज भी कर सकते हैं। लेकिन अपोज बस क्या ऐसे बोल देने से होता है? नहीं, अपोज करने के लिए उनको वोटिंग करनी पड़ती है, एक रिजोल्यूशन पास करना पड़ता है। जैसे हम लोग बोलते नहीं क्या कि भाई हाँ बताओ कौन कौन रेडी है, हाथ ऊपर करो, फिर वोटिंग करते हैं, हाँ तीन लोगों ने बोला हाँ, दो लोगों ने बोला ना, तो जो तीन लोगों ने पास कर दिया तो समझ लो कि वो चीज़ पास हो गई है। उसी तरीके से अगर Gram Panchayat चाहती है कि नहीं हमारे गांव में शराब की बिक्री ना हो, युवा अगर ना भटके, सब चीज़ें प्रॉपर तरीके से हो, तो वो टू थर्ड मेजॉरिटी के ज़रिए वोट को वोट करते हैं और जिससे गांव में वाइन अपोज होती है। हाँ, उसके तरीके आगे काफ़ी है, बस ऐसा वोटिंग से नहीं होता, हम लोग आगे पढ़ेंगे, एक बेसिक पता कर लो बस।
उसके बाद गवर्नमेंट के जो भी ऑफिशियल्स है, अब ऑफिशियल मतलब जो भी ऑफिसर्स जो गवर्नमेंट के जो उस विलेज में, जैसे कि ग्राम सेवक, ये जो लोग रहते हैं उनके ऊपर नज़र रखने का काम भी करती है Gram Panchayat, ठीक है। उसके बाद बोला है कि the panchayat can lodge a complaint to the district collector. Panchayat चाहे तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास कंप्लेंट लिखवा सकती है। अब किसकी कंप्लेंट? पटवारी की, लंबरदार की, चौकीदार की, अगर वो अपना काम सही तरीके से ना करे तो, ठीक है। तो ये Gram Panchayat के पास पावर होती है कि हाँ पटवारी अपना काम सही से नहीं कर रहा तो वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास कंप्लेंट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि कंप्लेंट किसके तरफ करना है ना, तो वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ना देते हुए कुछ और नाम दे देंगे, बीडीओ दे देंगे, ये सब तो नहीं। आपको याद रखना है कि वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास कंप्लेंट करेंगे। किसकी कर सकते हो कंप्लेंट? पटवारी की, लंबरदार की, चौकीदार की, ठीक है। ये कुछ नाम आपको याद रखने हैं। तो ये तो हो गया हमारे एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस। अब दूसरा है पब्लिक वेलफेयर के लिए, कि पब्लिक के लिए क्या काम करता है Gram Panchayat. पहला है it make sanitary arrangement in the village. गांव में गंदगी ना हो उससे बचने के लिए जो भी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है वो Gram Panchayat के पास आप कह सकते हो, Gram Panchayat को वो उपलब्ध करवानी पड़ती है। गांव में पीने का स्वच्छ पानी, टैंक्स में आप देखते होंगे बड़ी बड़ी टंकियाँ रहती है गांव में, तो उस टंकियों में दवाई डालना, क्लोरीन की दवाई डालना, जिससे कि पानी स्वच्छ हो, दूषित पानी पीने को ना मिले, तो ये सारी जिम्मेदारी पब्लिक वेलफेयर के तौर पे Gram Panchayat की रहती है। रास्तों पे lights, street lights, road lights, इन सब की अरेंजमेंट करवाना, गांव में रीडिंग रूम, ओपन लाइब्रेरीज, आप ये भी Gram Panchayat को बोल सकते हो। अगर आप गांव से बिलोंग करते हो और आपके गांव में कोई अगर सरपंच होगा या जो मेंबर्स रहते हैं उनसे जाके आप कह सकते हो कि सर हमें पढ़ने के लिए लाइब्रेरी चाहिए, हमें रीडिंग रूम्स चाहिए, तो आप ये हमें उपलब्ध करवाइए, और वो वो करवा के देते हैं आपको। पेड़ लगाना, उनकी तरफ ध्यान देना, ये तो बेसिक चीज़ें आप देखते ही होंगे। झाड़े लावा झाड़े जगवा, ये सब आप हर साल देखते रहते हो। पशुपालन, it tries the promotion for animal of animal husbandry, ठीक है। आजकल देख रहे हैं हम लोग एग्रीकल्चर से ज़्यादा एनिमल हस्बेंड्री का काम ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रहा है, ठीक है। उसके बाद it tries for the development of cotton industry so that the unemployed villages get employment, है ना। बेरोज़गार जो लोग हैं जिनके पास नौकरी नहीं है उनको नौकरी मिले, इसके लिए Gram Panchayat कोशिश करता है कि हम लोग कॉटेज इंडस्ट्री के लिए डेवलपमेंट का काम करें, है ना। इसलिए तो हमने देखा था ना कि Gram Panchayat जब बनती है तो ये बहुत लंबा रहता है प्रोसेस कि जो स्टैंडिंग कमेटी हर चीज़ देखती है कि हाँ ये गांव में कितनी आबादी है, कितने लोग बेरोज़गार हैं, कितने लोग गाँव से बाहर पढ़ने गए हैं, कितने लोग गाँव में खेती करते हैं। इस सारे चीज़ों का डाटा मिलने के बाद ही जाके इतना डेवलपमेंट होता है और Gram Panchayat बनता है। तो यहाँ तक कि आपको समझ में आ गया कि फ़ंक्शंस क्या हैं। दो तरीके के फ़ंक्शंस देखे हमने, एडमिनिस्ट्रेटिव और पब्लिक वेलफेयर फ़ंक्शन। अब उसके बाद आखिरी के तीन पॉइंट है कि Gram Panchayat इकोनॉमिकली भी लोगों की मदद करती है, आर्थिक रूप से भी मदद करती है। अगर गाँव में बाढ़ आ जाए, सूखा पड़ जाए, फेमाइन आ जाए, तो उस केस में भी मदद की जाती है। जैसे कि आपने देखा होगा रिसेंटली लास्ट ईयर की बात है, कोल्हापुर के पास काफ़ी बाढ़ आई थी। तो उस समय भी ये ज़िम्मेदारी बनती है Gram Panchayat की कि वो अपने गाँव के लोगों को जब बाढ़ आए तो उस केस में उनको इकोनॉमिकली हेल्प करे, उनको एक जगह से दूसरी जगह पे शिफ्ट किया जाए या कुछ भी ऐसी हेल्प लगती है तो वो उनकी मदद कर सकते हैं। उसके बाद आप देखते होंगे गाँव में कबड्डी की मैच, रेसलिंग की मैच, मेले, एग्जीबिशन, आप मूवीज़ में वगैरह देखते हो। हालाँकि आजकल के मूवीज़ में नहीं दिखाते, बट कई सारे मूवी में हम लोग दंगल मूवी में देखा होगा आपने कबड्डी का मैच, सॉरी हाँ दंगल का मैच, सुल्तान मूवी में जो गाँव के मेला वगैरह दिखाते, तो ये सारी Gram Panchayat की ज़िम्मेदारी बनती है। ठीक है, बाकी आखिरी जो है वो स्ट्रीट को मेंटेन करो, रोड, ब्रिजेस, इन सब का मेंटेन करने का काम भी Gram Panchayat करती है। तो आज हम लोगों ने क्या-क्या देखा कि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में गांव पंचायत, शहर पंचायत, Gram Panchayat के मतलब अलग-अलग नाम देखे, उसके बारे में एक बेसिक चीज़ देखी कि Gram Panchayat किस एक्ट से बना, उसका नाम कब बदला, उसके बाद प्रोसीजर क्या है कि Gram Panchayat को कैसे बनाया जाए। उसके बाद हमने मेंबर्स के बारे में देखा, एज क्राइटेरिया के बारे में देखा, सीईओ कैसे एप्लीकेशन फॉरवर्ड करता है, कैसे Gram Panchayat बनती है, और फंक्शंस के बारे में मोटे-मोटे तौर पे देखा हमने। ठीक है, तो यहाँ तक के Gram Panchayat जो मैंने आपको बताया, I don't think so उसके आगे और ज़्यादा कुछ डिटेल में आएगा भी, अगर आना है भी तो। अगले लेक्चर में मैं कोशिश करूँगा हम लोग कुछ जो आज के लेक्चर में कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट अगर छूट चुके हैं तो उसको मैं कवर अप करने की और कोशिश करूँगा, और हम, हम लोग अगले लेक्चर से रिजर्वेशन के बारे में पढ़ना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, Gram Panchayat की मीटिंग्स कैसी होती है, रिजर्वेशन कैसे होता है, ये सब चीज़ों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो अभी ये लेक्चर ख़त्म होने के बाद आप लोग इस चीज़ को टू टाइम स्पीड पे एक बार सुनिए और आज का आज ही जो पढ़ा है उसको फिनिश कर दीजिए, कल के लिए बैकलॉग मत बचा के रखिए। ठीक है, so that's it for this class.